हेलो बच्चों, वेलकम है आप सभी का रश्मि मैम के azone क्लास में। तो रश्मि मैम है साथ पे डरने की है क्या बात। तो बच्चों हम लोगों ने अभी तक decimal के चैप्टर पढ़े, decimal के क्वेश्चंस बनाए, 15 क्वेश्चंस। अब आज हम लोग 16 क्वेश्चन से स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो 15 तक क्वेश्चंस में मैंने आपको कुछ होमवर्क क्वेश्चन भी दिया था और मुझे काफ़ी खुशी है कि काफ़ी बच्चों ने इसके आंसर्स भी किए हैं। इसका मतलब बच्चे वीडियो को देख रहे हैं और उससे उन्हें बेनिफिट हो रहा है, समझ में आ रहा है, तभी वो आंसर कर पा रहे हैं। तो बच्चों आपको तो उससे फ़ायदा मिल रहा है, तो अगर आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड को भी उससे फ़ायदा मिले तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करो ताकि बहुत सारे फ्रेंड्स इसका बेनिफिट उठा सके। ठीक है, तो ज्ञान को हम जितना बांटते हैं उतना ही बढ़ता है। अगर हम बांटेंगे तो इससे हमारा ज्ञान कम नहीं होगा और भी बढ़ेगा। ठीक है, तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन से। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन करा है, which number divides 5.0292 to obtain 50.29। ठीक है, कौन सा नंबर, कौन सा नंबर इस नंबर को अगर डिवाइड करता है तो हमें ये नंबर मिलता है। तो कौन सा नंबर डिवाइड करता है तो उस नंबर को हम क्या करते हैं, एक्स एज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, तो एक्स अगर इस नंबर को डिवाइड करता है तो हमारा इक्वेशन बन जाता है, एक्स अगर इसको डिवाइड करता है तो हमें क्या मिलता है, 50.29। ओके, अब इसको हम लिख सकते हैं 50.29 is equal to 5.029 upon x, है ना। अब x को हम इधर ले आएंगे और इसको इधर ले जाएंगे, ये क्रॉस डिवीजन में है तो ये ऊपर आ जाएगा, इस तरफ आ जाएगा। ठीक है, और ये कहाँ चला जाएगा, नीचे। ठीक है, ये वन है मान लो, तो ये नीचे जाएगा और ये ऐसे आएगा। It means ये इसके इधर आ जाएगा और ये इसके इधर आ जाएगा। तो x हमने कर दिया इधर और क्या हो गया, इसके डिवीज़न में ये आ जाएगा नीचे 5.029। ठीक है, अब ये आ जाएगा इसके नीचे 50.29। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे अगर हम इस decimal को इग्नोर करते हैं, अगर इस decimal को हम इग्नोर करते हैं तो ये सारे नंबर क्या है, बिल्कुल सेम है। तो ये सारे नंबर अगर सेम है तो क्या हो जाएगा, ये वन टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, एक दूसरे को वन टाइम्स में डिवाइड करेगा, तो इसका मतलब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब देखना है कि यहाँ पर decimal का क्या चक्कर है। देखिए यहाँ देखिए थ्री यूनिट्स पहले decimal है और यहाँ क्या है, टू यूनिट्स पहले decimal है। ठीक है, तो मैंने डिवीज़न में क्या बताया था कि जो आंसर आता है उसमें decimal कहाँ लगेगा, तो इन दोनों के यूनिट्स को माइनस कर लेंगे। थ्री माइनस टू यानी कि वन यूनिट हो गया, तो वन यूनिट पहले decimal लगेगा, यानी कि ये वन तो आ ही गया है हमारा, तो वन से पहले decimal लग जाएगा, कुछ भी नहीं है तो यहाँ जीरो लगा देंगे, यानी हमारे एक्स की वैल्यू क्या आ गई, zero point one. Zero point one हमारा इसका आंसर हो गया जो सेकंड नंबर है। क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
सेवनटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। What is the decimal equivalent of rupees two thousand two hundred of four percent of seven point five percent, ठीक है, तो इसे क्या करना है हमें, what is the decimal equivalent, इनमें से किसके बराबर होगा ये, तो इसे क्या करेंगे हम सॉल्व करेंगे। Two two zero zero off means multiply four percent means four by hundred, फिर से ऑफ है तो फिर मल्टीप्लाई का साइन, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट में seven point five by hundred, clear. अब अगर हम यहाँ से decimal हटाएं तो एक ज़ीरो और नीचे आ जाएगा, ये decimal हटा दिया हमने। अब देखो क्या करना है, इस टू ज़ीरो से टू ज़ीरो को कैंसिल कर दिया हमने। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव से थ्री टाइम्स में कटेगा, ये ट्वेंटी फाइव से फोर्टी टाइम्स में कटेगा, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब ये फोर से कितनी टाइम्स में, टेन टाइम्स में कटेगा, तो बच गया हमारा क्या। अब टेन हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, और भी कट सकता है लेकिन हम काटेंगे नहीं। क्यों नहीं काटेंगे, क्योंकि हमें लाना है decimal के फॉर्म में, और नीचे अगर टेन या टेन के ऊपर पावर कुछ भी है, टेन हंड्रेड थाउजेंड कुछ भी है, तो ऐसा रहने देने से क्या होता है, ऊपर decimal डालने में सुविधा होती है। तो ऊपर क्या बच गया हमें, ट्वेंटी टू बच गया और थ्री बच गया, अपॉन हो गया टेन, ये हो गया six, six by ten, twenty two three ज़ा सिक्सटी सिक्स। अब इस टेन को अगर हम हटाएंगे तो ये सिक्स पॉइंट सिक्स बन जाएगा, क्या, रुपीज़ सिक्स पॉइंट सिक्स। तो रुपीज़ सिक्स पॉइंट सिक्स कौन सा है, सेकेंड नंबर हमारा इसका आंसर हो गया, क्लियर। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए एटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एटीन नंबर क्वेश्चन है, what fraction of rupees four is rupees one point five zero, ठीक है, कौन सा फ्रैक्शन बनेगा रुपये फोर और रुपये वन पॉइंट फाइव जीरो के बीच, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन में हमें एक चीज़ देखना है कि ये दोनों जो है सेम यूनिट में है। अगर सेम यूनिट है तो हम इसको डायरेक्टली डिवाइड करके इसका फ्रैक्शन निकाल सकते हैं, लेकिन अगर एक रुपए में होता और एक पैसे में होता तो हम क्या करते, दोनों को पहले सेम यूनिट में कन्वर्ट करते, उसके बाद उसको हम उस डिवाइड करते, तभी वो एक्चुअल फ्रैक्शन आएगा, ठीक है। अगर आप वैसे दोनों अलग अलग यूनिट में हो और आप उसको डिवाइड कर दे तो सही फ्रैक्शन नहीं होगा वो। अब यहाँ पे हम देखते हैं इसको फ्रैक्शन में ले जाते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि नीचे नंबर्स ज़्यादा हैं तो हम क्या करेंगे, one point five zero by four कर देंगे, क्लियर। अब देखिए अगर यहाँ से decimal हम हटाते हैं तो नीचे दो ज़ीरो आ जाएंगे, आ जाएंगे, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कट हो गया। अब देखिए ये फाइव से कट होगा तो क्या हो गया, three upon eight. Three upon eight कौन सा है हमारा, सेकेंड नंबर ऑप्शन हमारा ये आंसर हो गया, क्लियर। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन जो है, sixty one by ten thousand can be change into decimal as, ठीक है। इसको अगर हम decimal में चेंज करें तो इसमें से कौन सा आंसर होगा, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ओके। इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है।
क्लियर? 19 का क्या आंसर होगा? क्लियर? अब ये 10,000 है, मैं एक बार हिंट दे देती हूँ कि जितने ज़ीरोज़ हैं उतने ज़ीरोज़ को अगर हम हटाते हैं तो ऊपर उतने डिजिट्स बैक decimal लग जाता है। तो इस तरह से आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ये बहुत ही आसान है। The value of zero point zero five percent is, zero point zero five percent की वैल्यू क्या होगी? तो चलिए पहले क्वेश्चन लिखते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट, ठीक है। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, zero point zero five upon hundred लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। अब देखिए ये दो ज़ीरो है, ये दो ज़ीरो का अगर हम हटाएंगे तो decimal भी कहाँ चला जाएगा, यहाँ है तो दो डिजिट्स बैक आ जाएगा। एक ज़ीरो तो पहले से था, एक ज़ीरो और पहले से आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। It means इसको हम क्या लिखेंगे, point zero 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 five, और यहाँ कुछ नहीं है तो ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। ये एक ज़ीरो पहले से था, दो ज़ीरो यहाँ लग गया, तो यहाँ क्या आ गया, decimal यहाँ आ गया, यानी कि zero decimal then three zero फिर फाइव, तो decimal zero decimal three zero and five, ये वाला फर्स्ट वाला हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर? I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस तरह के और भी क्वेश्चंस को आप ढूंढ ढूंढ कर कर सकते हैं खुद पे, खुद से प्रैक्टिस। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The product of two decimals is 14.837. If one decimal is 4.01, what is the other decimal? ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि दो decimal को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो प्रोडक्ट जो हमें मिलता है वो 14.837 मिलता है। क्लियर? अब उसमें से एक decimal अगर 4.01 है तो दूसरा decimal क्या होगा, तो दूसरा decimal पता नहीं है तो हम क्या करेंगे, दूसरे decimal को हम x मान लेंगे, ठीक है। तो अगर हम इक्वेशन क्या बनेगा, x को अगर हम 4.01 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 14.837 मिलता है, ठीक है। अब x को अगर हम यहाँ छोड़ देते हैं तो हमारा हो जाएगा 14.837 डिवाइडेड पॉइंट फोर पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तो हमने जो पढ़ा था डिवीज़न में कि नीचे के डेनोमिनेटर के decimal को हमें हटा देना होगा, उसके लिए हम आ, मतलब टेन हंड्रेड थाउजेंड जैसे ही मल्टीप्लाई करना हो, यानी कि यहाँ पे दो डिजिट्स है मीन्स इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा, तो हंड्रेड से नीचे और ऊपर दोनों मल्टीप्लाई करेंगे ताकि नीचे का डेनोमिनेटर का decimal हट जाए और उसके बाद हम इसको डिवाइड कर लेंगे। ये एक तरीका है। दूसरा आप क्या कर सकते हो कि decimal को आप अभी इग्नोर कर दो, decimal को हम अभी बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं और नॉर्मल वे में हम 401 से डिवाइड कर देते हैं, 14837 को हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि ये हमारा क्या आता है। फर्स्ट टाइम ये थ्री टाइम्स में डिवाइड करते हैं हम, अब देखिए, अब इसको हम करते हैं सेवन टाइम्स में, ये कम्प्लीटली डिवाइड हो गया थर्टी सेवन टाइम्स में, यानी कि इसको हमने कम्प्लीटली डिवाइड कर दिया थर्टी सेवन टाइम्स में। अब हमने जो decimal को चेंज करने का रूल देखा था, जो हमने कई क्वेश्चंस हमने किए हैं कि अगर डिवीज़न होता है तो इसके जितने यूनिट्स, थ्री यूनिट्स बैक है decimal, इसमें टू यूनिट्स बैक है decimal, तो इसका मतलब three minus two it means answer जो होगा उसमें वन यूनिट बैक decimal हो जाएगा। तो इसमें decimal कहीं नहीं है, इसका मतलब यहाँ है, अगर कहीं भी नहीं हो तो मान लो लास्ट में decimal है, ठीक है, यहाँ है, इसका मतलब decimal कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा decimal. क्लियर, समझ में आ गया आपको? आई होप आपको समझ में आया होगा। बहुत ही आसान है कि सबसे पहले हमने इसको सिंपली डिवाइड कर लिया, बिना decimal को, decimal को इग्नोर करके हम इसको सिंपली डिवाइड कर लेते हैं। जो भी हमारा आंसर आता है उसके बाद हम जो वो प्रोसेस लगाते हैं जो हमने decimal को लगाने का प्रोसेस दो चार क्वेश्चनों में किया है। तो यहाँ देखिए, यहाँ थ्री यूनिट्स बैक है, इसमें टू यूनिट्स बैक है, तो थ्री माइनस टू कर दिया हमने, वन यूनिट आया, यानी कि जो भी आंसर होगा उसमें decimal कहाँ चला जाएगा, वन यूनिट बैक चला जाएगा। तो थ्री पॉइंट सेवन हमारा आंसर हो जाएगा, three point seven second हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको अब एग्जाम में गलती होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि मैं बिल्कुल ट्रिकी मेथड से आपको बता रही हूँ कि एग्जाम में बिल्कुल ही जीरो परसेंट चांस है कि आप इसमें कोई गलती कर सकते हो। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The value of one by one twenty five is, ठीक है, वन बाई वन ट्वेंटी फाइव की वैल्यू क्या होगी? तो ये वन ट्वेंटी फाइव से अगर हम वन को डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो डिवाइड तो नहीं होगा, तो सबसे पहले हम ज़ीरो डाल के एक decimal डाल के यहाँ एक ज़ीरो का परमिशन लेते हैं, फिर भी नहीं होगा डिवाइड। फिर क्या करेंगे, एक और ज़ीरो डालेंगे, फिर एक ज़ीरो का परमिशन लेंगे यहाँ पे, तो भी ये इससे छोटा है, अभी डिवाइड नहीं होगा। तो अब क्या करेंगे, एक और ज़ीरो डाल के फिर एक और ज़ीरो यहाँ डालेंगे, जब तक यहाँ एक ज़ीरो नहीं डालेंगे तब तक यहाँ एक ज़ीरो नहीं आएगा। अब decimal से क्या होता है कि एक ही ज़ीरो आने का परमिशन होता है, अगर एक ज़ीरो आ गया नहीं डिवाइड हो रहा तो फिर एक और ज़ीरो डाल के यहाँ एक ज़ीरो डालते हैं, फिर डिवाइड नहीं होगा तो फिर एक और ज़ीरो डाल के यहाँ एक और ज़ीरो डालते हैं, तो ये हो गया। अब देखिए ये एट टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा हो गया। ये आंसर कौन सा हो गया हमारा, zero point zero zero eight third number option हमारा आंसर हो गया। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चंस भी बहुत आसान होते हैं, ये आप इजीली कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। What is the decimal equivalent of one whole five upon eight. ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, है ना। तो ऐसा one whole five upon eight को decimal में बताना है कि कौन से decimal के इक्विवेलेंट है ये। तो मैंने आपको बताया था कि जो भी होल में होगा उसको हम एज इट इज़ लिख देंगे और इसके बाद लग जाएगा decimal. अब बचा फाइव अपॉन एट, तो हम एट से फाइव को डिवाइड कर लेते हैं, है ना। तो एट से फाइव को डिवाइड करेंगे, कटेगा नहीं, decimal तो ऑलरेडी यहाँ है, क्योंकि ये जो decimal है वो यहाँ है, तो जब decimal है इट मीन्स यहाँ पे एक ज़ीरो पहले से है, हाँ decimal है मतलब एक ज़ीरो यहाँ पहले से है। अब एट से इसको डिवाइड करते हैं, कंप्लीटली डिवाइड हो गया पॉइंट सिक्स टू फाइव, यहाँ पे लगा देंगे decimal के बाद ये लगा देंगे, ठीक है। ज़्यादा इसको मिक्स फ्रैक्शन से फिर इम्प्रॉपर में चेंज करना, फिर डिवाइड करना, तो वो ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है, टाइम टेकिंग हो जाता है। तो इतना लंबा आपको जाना नहीं है, आपको बस ऐसे ही करना है। मैंने लास्ट क्वेश्चन में भी ये बताया था आपको, ठीक है। आप एग्जाम में जाके वो गलती मत करिएगा, ऐसे ही आपको करना है। ये कौन सा आंसर हो गया, one point six two five fourth number answer हो गया हमारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। One point one two five when changed into fraction becomes. अब हमने हमने इससे पहले जो पढ़ा था उसमें फ्रैक्शन को decimal में चेंज किया था, यहाँ पे क्या है कि decimal को फ्रैक्शन में चेंज करना है, तो ये भी कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। फाइव पॉइंट वन टू फाइव, तो मैंने उसमें क्या बताया था आपको कि जो यहाँ पे आ रहा है उसको हम क्या करेंगे, decimal से पहले लिख देंगे और इस जगह पे हम decimal लगा देंगे, क्लियर। इसमें क्या करेंगे, अब यही चीज़ है, इसको हम होल नंबर में लिख लेंगे, ठीक है। होल में आ गया ये फाइव, अब बच गया पॉइंट वन टू फाइव। अब पॉइंट वन टू फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, वन टू फाइव, और अगर पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या हो जाएगा, तीन जीरो आ जाएंगे नीचे, है ना। अब इससे ये कितने टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, एट टाइम्स में ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा वन बाई एट। तो इस जगह पे हम क्या लिख देंगे, वन बाई एट। समझ में आ गया, बहुत आसान है ये। तो इसका आंसर हो गया हमारा five whole one upon eight, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री हमारा हो जाएगा, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Zero point three six three six divided by zero point zero six is equal to. तो ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि zero point three six three six divided by zero point zero six, ठीक है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे, अब सबसे पहले तो decimal को इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। तो नीचे है सिक्स, ऊपर है थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स, तो सिक्स से हम थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स को डिवाइड कर देंगे, क्या हो जाएगा, थ्री आएगा, डिवाइड नहीं होगा, जीरो डालेंगे, फिर सिक्स लिखेंगे, सिक्स हंड्रेड सिक्स आया। इसको अगर हमने डिवाइड किया तो हमारा क्या आया, ये सिक्स हंड्रेड सिक्स। अब हम देखते हैं decimal का, ये फोर डिजिट फोर यूनिट्स पहले decimal है, इसमें इसमें टू यूनिट्स पहले decimal है, तो फोर माइनस टू टू हो गया, यानी कि इसमें टू यूनिट्स पहले decimal यहाँ पे आ जाएगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, six point zero six. Six point zero six कौन सा है हमारा, सिर्फ सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, इसके बाद ज़ीरो है तो इससे ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं, मतलब यहाँ भी हम लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, आगे नहीं कट रहा तो ज़ीरो ही होगा, आगे कुछ भी नहीं है इसका मतलब ज़ीरो है। तो हमारा सेकंड नंबर ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स। क्लियर, समझ में आया होगा आपको। इसके इग्नोर, इसके decimal को हम इग्नोर करके पहले डिवाइड कर लेते हैं, उसके बाद decimal का काम करते हैं। ऊपर देखते हैं फोर यूनिट्स बैक decimal है, नीचे टू यूनिट्स बैक है, तो डिवीज़न में हम यूनिट्स को माइनस कर देंगे, जितना आएगा उतने आंसर में उतने यूनिट्स बैक हम decimal लगा देंगे। तो हमारा ये वाला आंसर हो गया। क्लियर।
ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। By multiplying a number by zero point six result is six hundred fifty seven point two four, what is the result if the number is multiplied by zero point zero six. कह रहा है अगर हम किसी नंबर को, एक नंबर है जिसको 0.6 से मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो हमें ये नंबर मिलता है। अब व्हाट इज द रिजल्ट, क्या रिजल्ट होगा if the number is multiplied by zero point zero six. अब इसी नंबर को अगर हम 0.06 से मल्टीप्लाई करें तो हमें रिजल्ट क्या मिलेगा। तो सबसे पहले हमें पता करने पड़ेगा कि वह नंबर क्या है, तो उस नंबर को हम क्या जूम कर लेते हैं, एक्स, ठीक है। तो एक्स कोई नंबर है, इसको अगर हम 0.6 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिलता है 657.24, ठीक है। अब x is equal to क्या हो जाएगा, ये इधर चला जाएगा डिवीजन में, 657.24 डिवाइडेड बाई 0.6, ठीक है। ये हमारी x की वैल्यू आ गई। अब इसी को कह रहा है कि 0.06 से मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा। अब इसको हम 0.06 से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ठीक है। अब देखिए, अब ये तो छोड़ देते हैं, ये दोनों सिक्स सिक्स है। अगर इन दोनों के decimal को हम इग्नोर करते हैं तो सिक्स से सिक्स कितनी टाइम्स में कटेगा, वन टाइम्स में। और वन से इसको मल्टीप्लाई करें तो हमारा क्या आ जाएगा, six fifty seven point two four, same आ जाएगा। लेकिन यहाँ देखते हैं कि यहाँ decimal टू यूनिट्स बैक था, यहाँ decimal वन यूनिट बैक था, जिसको हमने काटा, जिस टर्म को हमने ख़त्म किया। अब इन दोनों टर्म के decimal को भी सॉल्व करना है। ये टू यूनिट है, ये वन यूनिट है, तो टू माइनस वन कितना हो जाएगा, डिवीजन माइनस होता है वन, तो यहाँ क्या हो जाएगा, वन यूनिट और आगे आ जाएगा decimal, यहाँ से हट के यहाँ आ जाएगा। इसका मतलब हमारा आंसर हो गया sixty five point seven two four, ये हमारा आंसर हो गया, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The value of zero point five plus zero point seven plus zero point three by five is equal to, इसको हमें सॉल्व करना है तो हम लिख लेते हैं कि क्या दिया हुआ है, zero point five plus zero point seven plus zero point three, ठीक है, अपॉन फाइव हो गया, ठीक है। अब ये देखो, इसको अगर हम अरेंज करें तो ये decimal एक ही डिजिट, दोनों एक एक डिजिट के बीच में है तो इक्वल आएगा सारे, यानी कि फाइव के नीचे सेवन, सेवन के नीचे थ्री आएगा, तो फाइव सेवन थ्री और को जब जोड़ेंगे तो ये फिफ्टीन आएगा, कैरी वन आ गया। अब यहाँ जीरो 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 है तो ये वन हो जाएगा, decimal यहाँ बाई फाइव। अब इसको हम क्या लिखेंगे, अगर हम decimal हटाते हैं तो ये क्या हो जाता है, ऐसे लिख सकते हैं, वन डिजिट बैक decimal है तो वन जीरो नीचे आ गया। अब फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो गया, ये थ्री बाई टेन, तो थ्री बाई टेन को हम decimal के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री। तो जीरो पॉइंट थ्री हमारा आंसर हो गया, जो कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट नंबर ऑप्शन हमारा इसका आंसर हो गया। क्लियर। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
28 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The value of 0.037 minus 0.028 divided by 0.03 is equal to, ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन लिख लेते हैं। 0.037 minus 0.028 by 0.03, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी थ्री डिजिट है, यहाँ भी थ्री डिजिट है decimal के बाद, तो इसका मतलब जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये इसके जस्ट नीचे आएगा, सेवन के नीचे एट आएगा, थ्री के नीचे टू आएगा, तो इक्वल में होगा। इट मीन्स सेवन में से एट माइनस करेंगे तो सेवनटीन नहीं होगा, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, सेवनटीन में से एट माइनस किया तो यहाँ क्या हो जाएगा नाइन, एंड then यहाँ पे क्या हो गया टू माइनस टू जीरो हो गया, और ये भी ज़ीरो हो गया, decimal zero upon zero point zero three, ठीक है। अब हम यहाँ भी हम decimal को इग्नोर करके इसको कट कर देते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री आ गया। अब देखना है decimal का क्या चक्कर है, ये देखो थ्री यूनिट है, ये टू यूनिट है, तो थ्री माइनस टू वन हो गया। इट मीन्स decimal कहाँ लगा देंगे, कुछ भी नहीं है, इसका मतलब decimal यहाँ है। अब यहाँ है तो decimal कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो ज़ीरो पॉइंट थ्री कौन सा हमारा है, थर्ड सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर, समझ में आया। पहले तो इसमें से इसको हमने माइनस कर लिया, अगर थोड़ा सा भी डाउट आपको होता है तो आप इस तरह से लिख कर इसको माइनस करके चेक कर सकते हो, ठीक है। इसको माइनस किया nine zero zero point zero, ठीक है। अगर आपको इस तरह से प्रॉब्लम हो रही है तो, नहीं तो आप ऐसे ही करो फटाफट से जल्दी से ऐसे करके फिर हम इसका आंसर निकाल लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। In fraction three point one two five can be written as, in fraction three point one two five can be written as, three point one two five को फ्रैक्शन के फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको कराया हुआ है, इसी वीडियो में कराया है, तो इस वीडियो के सारे क्वेश्चंस को ध्यान से देखो और इस क्वेश्चन को आपको खुद करना है। ये मैंने आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन बनाया है, ये आपका इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दोगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thirty number question, thirty number question हमारा six plus nine upon hundred plus one upon thousand plus two upon ten is equal to, ये किसके बराबर है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए हम क्या करेंगे कि इसको हम फ्रैक्शन को क्या करेंगे, इसको हम ऐड नहीं करेंगे अभी। अभी क्या करेंगे हम इसको सबसे पहले जो फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखा हुआ है उनको भी हम decimal में चेंज कर लेंगे, ठीक है। वो ज़्यादा आसान और ज़्यादा कम टाइम टेकिंग होगा, ठीक है। सिक्स प्लस ये क्या हो जाएगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो ज़ीरो है तो एक तो नाइन हो गया, एक ज़ीरो और लगा देंगे तो ये बन गया इसका decimal फॉर्म। अब इसका decimal फॉर्म क्या होगा, तीन ज़ीरो है तो ऊपर क्या हो जाएगा, एक तो वन है, एक ज़ीरो दो ज़ीरो तीन हो गया। अब यहाँ decimal लगा देंगे, देन प्लस ये क्या हो जाएगा टू ज़ीरो पॉइंट टू, ये हमारा चेंज हो गया decimal में। अब हम इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको ऐसे दिक्कत है तो आप इसको इस तरह से लिख के ऐड कर सकते हो, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन दूसरा क्या है हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, तीसरा क्या है हमारा ज़ीरो पॉइंट टू। अब इनको ऐड कर लो, हो गया सिक्स पॉइंट टू नाइन वन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू नाइन वन, जो कि हमारा कौन सा ऑप्शन है सिक्स पॉइंट टू नाइन वन हमारा फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर हो गया। क्लियर? तो इस तरह से हमारा ये लास्ट क्वेश्चन था आज की क्लास का। तो आज की क्लास अब हम आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें आज की क्लास की समझ में आ गई होंगी। सारे कॉन्सेप्ट मैंने बिल्कुल क्लियरली बताए हैं, एक एक क्वेश्चन को बताया, हर एक जिस तरह के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाएंगे हर एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया है। अब ज़रूरत है कि आप ऐसे क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, जहाँ भी आपको कोई बुक मिलती है इससे रिलेटेड तो उनसे आप क्वेश्चंस को लीजिए और उसकी प्रैक्टिस करिए, मोर एंड मोर प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, आज की क्लास मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। और बच्चों जाने से पहले एक बार ज़रूर कहना चाहूँगी कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करो। तो मिलते हैं नई क्लास में नए क्वेश्चन के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, see you, take care and all the best.